नमस्कार, NEERJA'S KITCHEN में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाना सीखेंगे no bake cheese cake. अभी तक हमने बेक्ड केक बहुत सारे सीख लिए हैं, तो चलिए आज हम सीखेंगे नो बेक केक। तो आज हम सीखेंगे blueberry cheese cake. तो चलिए देख लेते हैं इसके लिए हमें किस-किस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। तो सबसे पहले हमें केक का बेस बनाने के लिए बिस्किट की ज़रूरत पड़ती है। तो हमने ये digestive biscuits लिए हुए हैं। आप कोई भी बिस्किट ले सकते हैं, आपको मारी बिस्किट लेना है, ग्लूकोज बिस्किट लेना है या ओरियो ले सकते हैं। और ये हमने बटर लिया है, 80 ग्राम बटर है, इसको हमने अच्छे से मेल्ट कर लिया है। और बिस्किट हमने लिए हैं 150 ग्राम। तो सबसे पहले हमें बिस्किट को क्रश करना है। तो इस तरह से आप एक ज़िपलॉक बैग ले लीजिए या कोई भी पॉलीथिन ले लीजिए एक ठो, और बिस्किट को उसमें डाल दीजिए। जितने आप एक बार में क्रश कर सकते हैं उतने ही बिस्किट डालिए। 4-6 बिस्किट एक बार में हम डालेंगे पॉलीथिन में और इसको अच्छे से बेलन की मदद से क्रश कर लेंगे। एकदम बारीक पाउडर करना है, ध्यान से करिए, इसमें टुकड़े नहीं रहना चाहिए। अच्छे से रोलिंग पिन हमारा जो रहता है, बेलन रहता है जो, उससे दबा के हमको बिल्कुल बारीक कर लेना है। सारा पाउडर हमको तैयार कर लेना है बिस्किट का। एक बार का हमारा पोर्शन तैयार हो गया है, जितने हमने बिस्किट लिए थे वो तैयार हो गए हैं। इसी तरह से हम दूसरा पोर्शन जो बचा है उसको भी हम बारीक कर लेंगे। देख लीजिए, अगर कहीं आपको लगता है कि बड़े टुकड़े हैं तो उनको फिर से दबा के आप क्रश कर सकते हैं। अब इसको हम एक बोल में निकाल लेंगे और बाकी के बचे जो हैं बिस्किट उनको भी क्रश कर लेंगे। ये सारे बिस्किट हमने क्रश कर लिए हैं। अब हम इसमें melted butter मिक्स कर देंगे। ये 80 ग्राम बटर है और हमने जो ये बटर लिया है वो अनसॉल्टेड बटर है। सॉल्टेड बटर नहीं लेना है हमको, अनसॉल्टेड बटर लेना है। अब बटर और बिस्किट को अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए। बटर पूरी तरह से बिस्किट में मिक्स हो जाना चाहिए। इस तरह से सिलिकॉन स्पैचुला से दबा दबा के अच्छे से बटर और बिस्किट को मिक्स कर लीजिए। अब ये इस तरह से एक हमको टिन चाहिए है केक का, जिसकी कि लूज़ बॉटम हो। इस तरह से क्लिप खोलने पे उसकी बॉटम अलग हो जाती हो। तो इस तरह से एक केक टिन चाहिए है हमको। आपके पास जो भी इस तरह का टिन हो वो काम कर जाएगा। अगर टिन नहीं है तो आप एक रो-, गोल रिंग हो उससे भी काम हमारा चल सकता है। अब इसके नीचे की जो बॉटम है उस पे हमको जो हमने चूरा बनाया है बिस्किट का और बटर का, उसको अच्छे से सेट कर देना है। इस तरह से एक सिलिकॉन स्पैचुला या आप कटोरी या गिलास कुछ भी लेके अच्छे से इसको दबा दबा के बहुत अच्छे से हमको सेट करना है और बिल्कुल एक लेवल कर देना है इसको।
इस तरह से अच्छे से दबा के इसको लेवल कर दीजिए और एकदम चिकना और स्मूथ कर दीजिए और इसको रख दीजिए फ्रिज में कम से कम आधा घंटे के लिए। तो ये बटर और बिस्किट का मिक्सचर अच्छे से सेट हो जाएगा। अब हम आगे की तैयारी करते हैं। हमने लिया है agar agar powder. यहाँ पे हमने दो चम्मच लिया है agar agar powder, two teaspoon लिया है हमने, और ये लिया है हमने 80 ml water. तो इन दोनों को मिक्स करके हम रख देंगे। जब तक हम बाकी का काम करेंगे तब तक ये अच्छे से घुल जाएगा और मिक्स हो जाएगा। एक चम्मच से इसको चला दीजिए और एक तरफ रख दीजिए कम से कम 15-20 मिनट के लिए। जब तक हम बाकी की प्रिपरेशन करेंगे ये अच्छे से घुल जाएगा। अब आगे हम देख लेते हैं। हम लेंगे cream cheese. ये हमने ली है 200 ग्राम cream cheese ली है और ये ली है हमने 70 ग्राम icing sugar. यहाँ पर हमको icing sugar ही लेना है, पिसी शक्कर नहीं लेना है, क्योंकि icing sugar से टेक्सचर बहुत अच्छा आता है, तो आप icing sugar ही लीजिए। और इसको हम सबसे पहले बीट कर लेते हैं। Cream cheese को डालेंगे एक बाउल में और बीटर की मदद से इसको हम बीट कर लेंगे। Cream cheese हमारी बहुत चिल्ड नहीं लेना है, cream cheese को भी थोड़ा सा फ्रिज से पहले से निकाल कर आप रख लीजिए, फिर उसको आप बीट करिए। चिल्ड नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा चिल्ड ना हो, थोड़ा बहुत ठंडा होगा तो चल जाएगा, पर बहुत ज़्यादा चिल्ड नहीं होना है। अच्छे से इसको बीट कर लीजिए। अब इसमें हम डाल देंगे icing sugar. अब icing sugar को भी इसमें हम मिक्स कर लेंगे। अच्छे से इसको मिला लीजिए। दोनों चीज़ें जब अच्छे से मिक्स हो जाएंगी तब हम आगे का काम करते हैं। ये देखिए दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम इनको एक तरफ रख देंगे। अब हम लेंगे whipped cream. इसमें हमको whipped cream मिक्स करना है, तो यहाँ पे हमने ली है whipped cream 200 ग्राम और इसको अब हम बीट कर लेंगे। इसको हमको स्टिफ पीक तक बीट नहीं करना है, स्टिफ पीक से थोड़ा सा कम बीट करना है, क्योंकि जो मूस और cheese cake के लिए हम क्रीम बीट करते हैं वो बहुत ज़्यादा बीट नहीं करते हैं। आइसिंग करने के लिए जो क्रीम बीट करते हैं वो बहुत ज़्यादा हम बीट करते हैं ताकि स्टिफ पीक तक जाए, मगर मूस और cheese cake में हम बहुत ज़्यादा बीट नहीं करते हैं। तो जब तक हमको बीट करना है, जब तक अपना वॉल्यूम इसका डबल नहीं हो जाता है और ये सॉफ्ट ही रहे क्रीम, सॉफ्ट पीक तक हमको बीट करना है इसको। बस हो गई है हमारी क्रीम, अच्छे से बीट हो गई है, सॉफ्ट पीक है और वॉल्यूम में ये जस्ट डबल हो गई है। अब cream cheese और icing sugar का जो मिक्सचर है उसमें हम whipped cream को मिक्स कर देंगे। हमने मिलाया है इसमें एक चम्मच vanilla essence.
और इसमें हम मिलाएंगे टू tea spoon नींबू का रस। आपको lemon juice मिक्स करना है इसमें। टू tea spoon हमने मिलाया है lemon juice. अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जो whipped cream है इसको भी हम cream cheese में मिक्स कर देंगे। पहले हम स्पैचुला से मिक्स करेंगे। अब हमको इसको यहाँ पर स्पैचुला से बहुत तेज़ मिक्स नहीं करना है, बहुत आराम आराम से मिक्स करना है। बीटर से भी बीट करेंगे, मगर ये ध्यान रखिए कि जो हमने whipped cream में एयर भरी है उसमें बीट करने से जो एयर उसमें भरी है वो वापस निकलना नहीं चाहिए, यानी उसका वॉल्यूम कम नहीं होना चाहिए। अच्छे से इसको मिक्स कर लीजिए। अब सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं, एक साथ हो गई हैं, तो अब थोड़ी देर के लिए हम इसको बीटर से भी मिक्स कर देंगे, ताकि जो हमको राइट कंसिस्टेंसी चाहिए है वो कंसिस्टेंसी इसमें आ जाए। बस थोड़ी देर हमको एक मिनट या दो मिनट के लिए बीट करना है, राइट कंसिस्टेंसी आ जाएगी और हमारा मिक्सचर बनके तैयार हो जाएगा। अभी हमको इसमें कुछ और INGREDIENTS मिक्स करना है। अभी हमने जो agar अगर को मिक्स करके रखा था वो इसमें हमको मिलाना है। यहाँ पर आप जिलेटिन भी ले सकते हैं यदि आप नॉन वेजिटेरियन हैं। हमने लिया है agar agar, agar agar veg gelatin है, वेज है ये, जो लोग वेजिटेरियन है वो लोग इसे खा सकते हैं क्यों, क्योंकि ये प्लांट से बनता है और जिलेटिन है वो बोन से बनता है, तो जो नॉन वेजिटेरियन है वो लोग जिलेटिन का यूज़ कर सकते हैं। टू teaspoon हमने agar अगर लिया है तो टू teaspoon ही हमको जिलेटिन भी लेना है। अब इन चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। जो agar अगर डाला था उसको भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जो agar अगर है वो इस मिश्रण को सेट करने का काम करेगा। तो अब इस मिश्रण को हमने बिस्किट का जो मिश्रण बना के रखा था, टिन अंदर के फ्रिज के अंदर जो टिन रखा था उस टिन को निकाल लेंगे और जो हमने ये मिश्रण तैयार करा है इसको हम टिन के ऊपर डाल देंगे। बिस्किट के जो बेस बनाया था उसके ऊपर इस मिश्रण को हम डाल देंगे। अच्छे से फैला दीजिए इस मिश्रण को, एक सार कर देना है, कहीं से ऊंचा नीचा ना हो, और अच्छे से इसको हमको सेट कर देना है।
अगर आपके पास इस तरह से लूज़ बॉटम का टिन नहीं है तो कोई रिंग हो घर में तो आप उसको भी रख के बना सकते हैं। यदि रिंग नहीं है तो कई बार अपने पास में आटा वाली छन्नी रहती है जिसमें जाली अलग हो जाती है, आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। जाली अलग कर दीजिए तो वो एक रिंग जैसा काम करेगा। या फिर आप प्लास्टिक हो आपके पास ओ एच पी सीट हो ओ एच पी शीट आती है मार्केट में, तो उससे भी आप ऐसा गोल रिंग बना लीजिए और नीचे आप कोई भी बेस उसका बना सकते हैं, किसी भी बर्तन के ऊपर रख के उसको और फिलिंग कर सकते हैं। ये हमने मालास की blueberry filling ली हुई है, ये मार्केट में आसानी से मिल जाती है। आप यहाँ पर क्रश भी मिला सकते हैं, मगर ये फिलिंग मिलाइए तो फिलिंग से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और यदि आपको फ्रेश blueberry या कैंड blueberry मिल जाती हैं तो उससे आप blueberry कॉम्पोट भी बना सकते हैं। मैंने ये बना बनाया मालास का लिया है, blueberry का फिलिंग ली हुई है जो केक वगैरह में भी हम डालते हैं। अब इसको एक सौते स्टिक की मदद से अच्छे से इसको फैला दीजिए। तो जब आप केक को कट करेंगे तो बीच में blueberry का फ्लेवर भी आएगा cream cheese में और ये सुंदर सा भी दिखेगा। अब ये जाएगा मिश्रण हमारा फ्रिज में, कम से कम ओवरनाइट के लिए ये मिश्रण जाएगा फ्रिज में। तो जब भी आपको ये cheese cake बनाना हो तो इसको प्लानिंग करना पड़ेगा एक रात पहले से। तो रात भर फ्रिज में रहने के बाद में ये अच्छी तरह से सेट हो जाता है। इसको हमको फ्रिज में रखना पड़ता है, फ्रीज़र में नहीं रखना पड़ता है। फ्रिज में रखने के बाद ये agar agar के कारण अच्छे से सेट हो जाता है। और जब इसको डिमोल्ड करना हो तो आप गरम टॉवल लीजिए और इस टिन के चारों तरफ गरम टॉवल को हल्के से रैप कर दीजिए और बस धीरे से इसका क्लिप खोलिए और केक को डिमोल्ड कर लीजिए। तो हमारा तैयार है cheese cake. तो आप भी बनाइए और खाइए। इस दीपावली में इस cheese cake को ज़रूर बनाइए, आप भी खाइए, मेहमानों को भी खिलाइए और मेरे video को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए मिलते हैं अगले बार फिर किसी नए video के साथ में। बाय।